हे एवरीवन, मैं हूं मानिक पाइक और आज यहाँ पर जानेंगे क्यों आप Google Ads यूज करना चाहिए, राइट। तो हम लोगों को Google Ads क्यों यूज करना चाहिए और इसका रीजन क्या है, तो यहाँ पर हम लोग फाइव रीजन बताएंगे और ये रीजन जानने के बाद आपको गूगल एड इस्तेमाल करने से बहुत मजा आ जाएगा। और शायद आप ये ट्यूटोरियल क्लास भी बहुत मजे से ले रहे हैं because मैं चाहता हूँ कि आप एक्सपर्ट बने और मैं प्रोफेशनली यहाँ पर Google Ads के ऊपर सिर्फ वीडियो नहीं बनाता हूँ, इसके साथ साथ मैं और भी वीडियो बनाता हूँ और जो वीडियो ज़्यादातर ज़्यादा ट्यूटोरियल बेस होता है। और मैं ये मानता हूँ कि मेरा जो स्टूडेंट या मेरा जो फॉलोअर्स है वो ज़्यादातर ज़्यादा इंडस्ट्री के अंदर सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस करने वाला एक एम्प्लॉय भी बन जाए। और अगर आपका business है, खुद का ई कॉमर्स business हो या आपका नॉर्मली एक business है, तो ज़्यादातर ज़्यादा Google Ads ट्यूटोरियल क्लास के साथ सीखकर आप ज़्यादातर ज़्यादा बेनिफिट और फायदा ले सके, राइट। तो जब आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको एक रिक्वेस्ट थोड़ा सा कर सकता हूँ, क्योंकि because मैं ऑलरेडी Google Ads के ऊपर पहले वाला जो वीडियो है उसका मैं ओवरव्यू दे चुका हूँ कि Google Ads के जो ट्यूटोरियल मैं शुरू कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, तो इसके अंदर आपको क्या क्या मिल सकते हैं, राइट। तो फिर से दोबारा यहाँ पर रिपीट कर सकते हो because ये सुनने से आपको इतना प्रॉब्लम या इतना टाइम वेस्ट भी नहीं होगा, राइट। तो यहाँ पर आपको Google Ads अगर आप सीख लेंगे तो इसके साथ साथ आपको वीडियो मार्केटिंग जैसे यूट्यूब के अंदर होता है, यूट्यूब वीडियो मार्केटिंग होगा, जैसे Google display ad, Google video ad, application ad, आपका website ad, calling ad, Google my business ad, इसके साथ साथ आप और भी बहुत सारे ट्रैफिक रिलेटेड आपका वेबसाइट प्रमोशन कर सकते हो और ज़्यादातर ज़्यादा ये फायदा आपको बहुत देगा। तो यहाँ पर ज़्यादातर ज़्यादा मैं टेक्निकली और प्रैक्टिकली मैं ज़्यादातर क्लास करवाने के लिए कोशिश करता हूँ, पर यहाँ पर जो मेन टॉपिक है कि why use Google ad, तो यहाँ पर मुझे लगा कि फाइव ऐसे टिप्स है जो आप लोगों को शायद शेयर करना चाहिए। एक नंबर है कि Google ads accessible. Okay, Google ads अगर आप यूज करेंगे तो इसके बहुत अच्छा फायदा ये है कि आप कस्टमाइज करके आपका जो ऑडियंस है वो चूज कर सकते हो। कस्टमाइज डिजाइन करके ऑडियंस चूज करना मतलब कैसा होता है, राइट। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा और भी डिटेल्स बता दूं तो आपको क्लियर हो जाएगा। Because मान के चलिए आप एक बीएमडब्ल्यू कार बेचना चाहते हो, राइट। तो ये बीएमडब्ल्यू कार बेचने के लिए आपको जो ऑडियंस चाहिए वो ऑडियंस को पास ज्यादातर ज्यादा पैसा ज्यादा होना चाहिए, उसका अर्निंग सोर्स ज्यादा होना चाहिए, तब जाके वो एक्चुअली आपका जो बीएमडब्ल्यू का जो कार का जो प्राइस है वो खरीद सकता है, राइट। नंबर टू, अगर आप एक लोन देने वाला कंपनी हो या आपका लोन business है, फाइनेंस business है, तो आप उन लोगों के लिए लोन्स देना चाहते हो जिसका फैमिली अर्निंग थर्टी थाउज़ेंड के ऊपर है या उसका जो सैलरी है पर मंथ उसका टारगेट थर्टी थाउज़ेंड पर मंथ होना चाहिए। तब जाके आप उसको क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फाइनेंस लोन्स आप दे सकते हो। तो ऐसे ही अगर आपका ऑडियंस होगा तो ये ऑडियंस आप कैसे कलेक्ट करेंगे, राइट? तो गूगल आपको ये डाटा शेयर करते हैं और ये डाटा को आप कस्टमाइज करके आप ज्यादातर ज्यादा बेनिफिट ले सकते हो। और इसके अंदर मैं वही सारी चीज मैं आपको सिखाऊँगा कि कैसे। एक नंबर तो ये गया आपको दो नंबर। इसके अंदर और भी सारे चीज क्या है कि डेमोग्राफिक्स जो डायनेमिक्स एड्स और टारगेट और ऑडियंस, ये यहाँ पर आप जाके कस्टमाइज कर सकते हो। ऑडियंस के अगर आप चाहते हो कि मैं उन ऑडियंस को चाहता हूँ जो ज्यादातर ज्यादा स्टूडेंट है और मेरा एजुकेशन मतलब ट्रेनिंग सेंटर होने के नाते मैं ज्यादातर ज्यादा उन स्टूडेंट को मैं दिखाना चाहता हूँ, राइट? तो अगर ये चाहते हो तो आप ये कर सकते हो। तो इसके लिए Google Ads आपको ज्यादा बेनिफिट देता है, ठीक है। ये आपका नंबर वन रीजन है इसका एक्सेसिबल गूगल एड मेजरेबल क्या है। यहाँ पर मेजरेबल क्या होता है कि फ्रेंड यहाँ पर आप मान के चलिए आप कुछ ऐड दिखाना चाहते हो और वो पर्टिकुलरली कोई कीवर्ड बेसिस ऐड होना चाहिए, राइट? तो यहाँ पर ये देखने की बात है कि अगर आप कीवर्ड ऐड कैंपेन चलाना चाहते हो तो मान के चलिए आपने गूगल सर्च इंजन में ऐड कैंपेन चला दिया और आपका जो कीवर्ड है वो है जेल बैटरीज, राइट? तो अगर एड कैंपेन आप चला रहे हो तो वो अगर कोई भी यूजर अगर जेल बैटरीज ये लिखता है और वो मैच हो जाते हैं तो आपका जो पोटेंशियल जो मैच है वो अगर मैच हो जाते है तो आपका एड शो होने लगता है। तो ये आपके लिए एक फायदा है। तो क्या है, अगर कोई इंटरेस्ट लेकर कोई प्रोडक्ट सर्च करना चाहते हैं तो उसके साथ साथ आप वो एड दिखा सकते हो अगर आपका कीवर्ड के साथ रिलेवेंट होता है तो। तो यहाँ पर ये भी एक बढ़िया बात है कि जो गूगल एड्स जो फ्लेक्सिबल होता है ये सारे चीज नंबर। तो नंबर थ्री है यहाँ पर जो फ्लेक्सिबल। फ्लेक्सिबल क्या होता है यहाँ पर के आप चाहते हो कि आपका वेबसाइट का ट्रैफिक बढ़े, आपका business बढ़े, आप लीड चाहते हो या ट्रैफिक चाहते हो या आपका डाटा कलेक्ट करना चाहते हो, तो इसका ये फायदा लेकर आप एड कैंपेन चला सकते हो और बेनिफिट भी ले सकते हो। अगर आप एक एक ब्लॉगर हो तो इसका फायदा ले सकते हो, अगर आप एक यूट्यूबर हो तो इसको भी आप फायदा ले सकते हो। यूट्यूबर के लिए क्या होता है, ज्यादातर ज्यादा लोग उसका वीडियो प्रमोशन करने के लिए Google Ads टूल इस्तेमाल करते हैं, पर वो सोच नहीं पाते कि कौन सा तरीके से फॉलो करके और कौन सा रूल्स फॉलो करके एड कैंपेन चलाना चाहिए, राइट? तो यहाँ पर ज्यादातर ज्यादा लोग क्या होता है, एड कैंपेन चलाने से उसका और प्रॉब्लम हो जाते हैं और ज्यादा से ज्यादा उसका पैसा काट जाता है। तो क्या होता है यहाँ पर परेशानी की यही बात है, वो सही तरीके से ऑडियंस को कस्टमाइज नहीं कर पाते और ज्यादातर ज्यादा गलत एड कैंपेन चलाने से उसका पैसा ज्यादा काट जाता है, इसलिए परेशानी हो जाती है और प्रॉब्लम आ जाता है, राइट? तो यहाँ पर Google Ads दुनिया के सबसे नंबर वन एड्स टूल है। चाहे आप फेसबुक के कंपेयर करो, लिंक्डइन के कंपेयर करो या जस्ट डायल कुछ भी कंपनी के साथ आप कंपेयर करो तो गूगल आपको सबसे ज्यादा बेनिफिट इसलिए देता है बिकॉज यहाँ पर ऑर्गेनिक्स और इनबाउंड मार्केटिंग के हिसाब से वो एड कैंपेन चलाते हैं। मान के चलिए मैं प्लम्बर सर्विस ढूंढना चाहता हूँ और ये मेरा लोकेशन है न्यूयॉर्क और मेरा बिजनेस भी न्यूयॉर्क के अंदर है, तो अगर मैं एक कीवर्ड यहाँ पर लिखकर सर्च कर रहा हूँ तो कोई किसी ना किसी को एड आपको दिखाई दे रहा है, राइट। यहाँ पर एक गूगल माई बिजनेस रिलेटेड एड है और यहाँ पर देखिए वेबसाइट के एड है। तो मान के चलिए मैं प्लम्बर सर्विस लेना चाहता हूँ इसलिए तो इंटरेस्टेड लेकर मैं यहाँ पर लिखा हूँ, राइट। तो जो इंटरेस्टेड लेकर कोई चीज ढूंढता है और आपका एड दिखाता है गूगल पे तो आपको ज्यादा से ज्यादा बेनिफिट हो जाता है, राइट। तो इसीलिए आपको Google Ads चूज करना चाहिए। इसके साथ और क्या है, मान के चले अपने एड कैंपेन के कितना पैसा खर्च करेंगे, पर डे तो खर्च करना आपके लिए पॉसिबल नहीं है, सालों भर पैसा खर्च करना भी आपके लिए पॉसिबल नहीं है, राइट। अगर आप चाहे कि सारे लाइफ टाइम तो मैं एड कैंपेन के द्वारा पैसा खर्च करके मैं तो ऐसे तरीके से नहीं चल सकते, राइट। तो गूगल इसके ऊपर भी ध्यान देता है और आपको बिजनेस के लिए एक बेनिफिट जरूर देता है अगर आप एड कैंपेन चलाते तो। कौन सा वाला बेनिफिट जो आपके लिए फायदा होता है, मान के चलिए आपने प्लम्बर सर्विस इन न्यूयॉर्क या प्लम्बर सर्विस इन कलकत्ता या मुंबई या पुणे ये लिखा है और आपका सर्विस है प्लम्बर के है, राइट। तो आपने एड कैंपेन चला चला लिया, एक महीने या दो महीने के बाद आपने एड कैंपेन रोक दिया, राइट। तो क्या होता है, ये एड कैंपेन चलाने के वजह से आपको जो मेन कीवर्ड है टारगेट कीवर्ड और आपका जो वेबसाइट है रिलेवेंसी के ऊपर मैच हो जाते हैं और आप जानते हो कि गूगल रिलेवेंसी के साथ और पॉपुलैरिटी के साथ आपका वेबसाइट का प्रायोरिटी देता है। तो अगर आपका website plumber in New York ये ज्यादातर ज्यादा क्लिक हो रहा है ये टेक्स्ट लिखकर, तो आपका रिलेवेंसी यही बन जाता है कि प्लम्बर इन न्यूयॉर्क आपको वेबसाइट का रिलेवेंसी मैच करता है। तो इसमें क्या होता है, अगर आप एड कैंपेन रोक देते हो तो बाद में ये ऑर्गेनिक एसईओ के हिसाब से आपको काम करने लगते हैं। जैसे यहाँ पर भी आपको बिजनेस देखने के बहुत चांसेस होता है और यहाँ पर भी ऑर्गेनिकली आपको चांसेस होता है। तो क्या होता है, कभी-कभी ये एड्स के फायदा के लिए आप ऑर्गेनिक एसईओ भी मिल जाते हैं और इसके लिए आपको अलग तरीके से कोई एसईओ एजेंसी हायर करने की जरूरत नहीं होता है। तो इसका एक बेनिफिट हो जाता है। यहाँ पर और भी बेनिफिट यही है कि अगर आप एक महीने के लिए एड कैंपेन चलाते हो और नेक्स्ट महीने आप ऑफ कर देते हो तो कुछ ना कुछ ट्रैफिक अपना आप मिल जाता है और वहां पर अपना आप कुछ बिजनेस आपको मिलता रहता है अगर एड कैंपेन आप क्लोज कर देंगे तो भी। तो फ्रेंड, आप जानते हो कि Google Ads एक बहुत बेहतर टूल है और इसके अंदर बहुत सारे ऑप्शन है। मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा और यहाँ पर थोड़ा सा क्लास डिस्कस कर लूंगा कि क्यों आप एड कैंपेन चलाना चाहते हो, राइट। और इसके साथ साथ आपको ये भी जानना होगा बिकॉज आप एक एडवर्टाइजर हो और आप मार्केट को समझना चाहिए। मार्केट को अगर आप नहीं समझ लेंगे कि कौन सा कीवर्ड चल रहे हैं, कौन सा कीवर्ड सबसे ज्यादा लीड देता है कैंपेन बहुत अच्छा रन होता है और इसके साथ साथ आपको ज्यादातर ज्यादा बेनिफिट दे सकता है आपका business के लिए। ये सारे लॉजिक और इंफॉर्मेशन अगर आप समझ नहीं पाएंगे तो गूगल एड कैंपेन चलाना आपके लिए मुश्किल काम बनते जाएगा और आपका जो पैसा है वो वेस्ट होता रहेगा। तो मैं सजेशन करूंगा कि Google Ads का ऊपर जितना सारे वीडियो मैं आपको डालते रहूंगा वो ज्यादा से ज्यादा रिलेवेंट होगा, एग्जैक्टली होगा और पूरा का पूरा प्रैक्टिकली होगा। तो मेरा साथ आपको जुड़े रहना होगा और मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ पर डे वीडियो आपको मिलता रहेगा। अगर मैं पर डे वीडियो नहीं दे पाऊंगा तो वो मेरा मुश्किल के काम यही है, मैं थोड़ा सा मेरा पर्सनल लाइफ की यहाँ पर शेयर कर सकती हूँ, बिकॉज यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी भी कम है मेरा यार, और यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी अच्छा नहीं मिलते, इसलिए मैं कोशिश तो करता हूँ पर डे वीडियो डालने के लिए, पर क्या है इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो मेरा वीडियो भी यहाँ पर डालने से मुश्किल हो जाते हैं, इंटरनेट कनेक्शन भी कभी-कभी स्लो हो जाते हैं। फिर भी मैं बहुत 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 मेहनत करके मैं आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट ट्यूटोरियल और क्लास Google Ads ट्यूटोरियल्स यहाँ पर देने के लिए कोशिश करूंगा। अगर आप मुझे सपोर्ट करेंगे, मेरा चैनल सब्सक्राइब करेंगे और मेरा साथ जुड़े रहेंगे तो मैं जरूर आपको जीरो से हीरो बनाने के लिए कोशिश करूंगा, एक्सपर्ट बनाऊंगा। और मैं प्रॉमिस करता हूं कि अगर Google Ads tutorial step by step आप फॉलो करके कैंपेन पूरा सीख लेंगे तो आपका business का ज्यादातर ज्यादा बेनिफिट होगा, ये मैं प्रॉमिस कर सकता हूँ। तो फ्रेंड मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूँ मेरा साथ जुड़े रहिए और आपने जो इंपॉर्टेंट टाइम मेरा यहाँ पर दिया इसलिए आपको बहुत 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 शुक्रिया, क्योंकि आपको बहुत इंपॉर्टेंट टाइम इसलिए दे रहे, इसलिए आपको थैंक। तो चलिए नया एक वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुश रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।